हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों, हम इस वीडियो में radio operator का जो 3 फरवरी 2024 को एग्जाम हुआ था फ़र्स्ट शिफ्ट में, उसी से संबंधित प्रश्नों को देखेंगे दोस्तों, जो कि एकदम हंड्रेड परसेंटेज रियल प्रश्न है, जो कि दोस्तों मेरे दोस्त द्वारा ही बताया गया है। तो सबसे पहले दोस्तों आप प्रूफ के तौर पे देख सकते हैं, उसका मेरे पास एडमिट कार्ड है। आप यहाँ पे एग्जाम डेट देख सकते हैं तीन दो दो हज़ार चौबीस, और एग्जाम टाइमिंग की बात करें तो 10 से साढ़े बारह बजे तक इसका एग्जाम हुआ था, जो कि फ़र्स्ट शिफ्ट में पड़ता है। तो इसी के द्वारा जो भी प्रश्न बताया गया है दोस्तों, वही मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करने वाला हूँ। इसमें दोस्तों पचास प्लस प्रश्न है, तो आप लोग कमेंट में बताइएगा आप लोगों का पचास में से कितना सही होता है राइट आंसर। तो चलिए सीधे हम चलते हैं अपने पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न दिया हुआ था, पूछा था कि सारंग का अनेकार्थी शब्द क्या है। तो दोस्तों सारंग के जो अनेकार्थी शब्द होते हैं वो हो जाएगा मोर, सर्प, अश्व। तो इसमें से जो भी ऑप्शन में रहा होगा उसका वही राइट आंसर हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा सारंग का अनेकार्थी शब्द? मोर, सर्प, अश्व। और भी होते हैं इसके अनेकार्थी शब्द। अगला प्रश्न आया हुआ था दोस्तों, पूछा था कि इंद्रपुरी के वैश्य को एक शब्द में क्या कहते हैं। तो दोस्तों इसका भी राइट आंसर मुझे नहीं पता है। यदि आप लोगों को इसका आंसर पता है तो आप लोग कमेंट में अपना आंसर दे सकते हैं कि इंद्रपुरी के वैश्य को एक शब्द में क्या कहेंगे। अगला प्रश्न आया हुआ था, दिया था कि कांटा का विशेषण शब्द क्या होगा। तो दोस्तों जो कांटा का विशेषण शब्द हो जाएगा क्या हो जाएगा? कटीला। क्या हो जाएगा कांटा का विशेषण शब्द? इसका राइट आंसर हो जाएगा कटीला। अगला प्रश्न आया हुआ है, अपभ्रंश का भभूति किस कवि को कहा जाता है। तो दोस्तों जो अपभ्रंश का भभूति किस कवि को कहा जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्वयंभू को। किसको कहा जाता है अपभ्रंश का भभूति? स्वयंभू। इसका राइट आंसर हो जाएगा स्वयंभू। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। दिया हुआ था मीराबाई ने कितने ग्रंथों की रचना की है। तो दोस्तों मीराबाई ने जो रचना की है वो चार ग्रंथों की रचना की है। कौन कौन से वो ग्रंथ हैं? तो नरसी जी का मायरा, गीत गोविंद टीका, राग गोविंद और राग सोरठा। इसकी रचना किसने की है? तो मीराबाई ने की है। अगला प्रश्न है, दिया हुआ था कि राग दरबारी के रचनाकार कौन है। तो दोस्तों जो राग दरबारी के रचनाकार हैं वो हो जाएंगे श्रीलाल शुक्ल। कौन हो जाएंगे राग दरबारी के रचनाकार? श्रीलाल शुक्ल। अगला प्रश्न आया हुआ था, घड़ों पानी पड़ना मुहावरे का क्या अर्थ है। तो दोस्तों घड़ों पानी पड़ना मुहावरे का जो अर्थ हो जाएगा वो अत्यंत लज्जित होना हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अत्यंत लज्जित होना। अगला प्रश्न है, आकर्षण में उपसर्ग बताइए। पूछा हुआ था कि आकर्षण में कौन सा उपसर्ग है। तो दोस्तों आकर्ष-, आकर्षण में जो उपसर्ग हो जाएगा वो आ हो जाएगा, क्योंकि इसे हम तोड़ देंगे आ प्लस कर्षण में, तो इसमें हमारा कौन सा उपसर्ग हो जाएगा? आ। अगला, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। पूछा हुआ था दोस्तों कि तीन तेरह करना मुहावरे का क्या अर्थ है। तो दोस्तों जो तीन तेरह करना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा तीतर बीतर करना या अस्त व्यस्त कर देना। क्या हो जाएगा तीन तेरह करना मुहावरे का अर्थ? तीतर बीतर करना या अस्त व्यस्त कर देना। अगला प्रश्न आया हुआ था, उत्तराखंड में कुल कितने स्थानीय भाषाएँ बोली जाती है? तो दोस्तों जो उत्तराखंड में कुल भाषाएँ बोली जाती है वो तेरह बोली जाती है। कितनी भाषाएँ बोली जाती है? कुल तेरह भाषाएँ बोली जाती है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। दिया हुआ था गेंद उछल रही है मैं अव्यय बताइए। तो दोस्तों इसका भी राइट आंसर मुझे नहीं पता है, यदि आप लोगों को पता है तो आप अपना आंसर कमेंट में दे सकते हैं। अगला प्रश्न आया हुआ था, पूछा था कि उन्नीस सौ तिरपन में मैथिली शरण गुप्त को कौन सा पुरस्कार दिया गया था? तो दोस्तों जो उन्नीस सौ तिरपन में मैथिली शरण गुप्त को दिया गया था वो पद्म भूषण पुरस्कार दिया गया था। कौन सा पुरस्कार दिया गया था? पद्म भूषण। इसका राइट आंसर हो जाएगा पद्म भूषण। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। पूछा था निम्न में से कौन भतीजा का तत्सम शब्द है? तो दोस्तों जो भतीजा का तत्सम शब्द होता है वो भ्रतजा होता है। क्या हो जाएगा भतीजा का तत्सम शब्द? भ्रतजा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। पूछा हुआ था रस का सिद्धांत किसने दिया था? तो दोस्तों रस का सिद्धांत जो दिया था वो नगेंद्र ने दिया था। किसने दिया था? नगेंद्र, एक मुनि है नगेंद्र, उन्होंने ही दिया था रस का सिद्धांत। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। दिया हुआ था ऐच्छिक का विलोम शब्द क्या है? तो दोस्तों जो ऐच्छिक का विलोम शब्द हो जाएगा वो अनिवार्य या अनैच्छिक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अनिवार्य या अनैच्छिक। अगला प्रश्न है गाय का पर्यायवाची शब्द क्या है? इसमें दिया हुआ था क्वेश्चन में पूछा हुआ था दोस्तों कि निम्न में से कौन सी गाय की पर्यायवाची है? ऑप्शन में धेनु था तो, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आया हुआ था, पूछा था दोस्तों कि मुद्रा का बहुवचन शब्द क्या है? तो दोस्तों जो मुद्रा का बहुवचन हो जाएगा वो मुद्राएँ हो जाएगा। क्या हो जाएगा मुद्रा का बहुवचन? मुद्राएँ। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। दिया हुआ था दोस्तों कि छात्राओं ने श्रद्धांजलि दी का वाच्य बदलिए। तो दोस्तों इसमें बस द्वारा लग जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा छात्राओं द्वारा श्रद्धांजलि दी गई। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? छात्राओं द्वारा श्रद्धांजलि दी गई। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। पूछा हुआ था दोस्तों कि साइबर सुरक्षा समन्वयन के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो दोस्तों साइबर सुरक्षा समन्वयन के जो नए अध्यक्ष बने हैं कौन बने हैं? तो lieutenant general M V Nair. कौन बने हैं साइबर सुरक्षा समन्वयन के नए अध्यक्ष? Lieutenant general M V Nair. अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। का साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे दिया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बद्री नारायण को। किसको दिया गया है 2022 का साहित्य अकादमी पुरस्कार? बद्री नारायण को। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। पूछा हुआ था दोस्तों कि खर का अनेकार्थी शब्द क्या है? तो दोस्तों खर का जो अनेकार्थिक शब्द हो जाएगा वो दुष्ट, गधा, तिनका, मोटा। क्या हो जाएगा खर का अनेकार्थी शब्द? दुष्ट, गधा, तिनका, मोटा। गधा नहीं दोस्तों, गधा इसे कहेंगे। तो इसका इसका यही हो जाएगा खर का जो है अनेकार्थी शब्द। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। पूछा हुआ था दोस्तों कि हाथों द्वारा लिखी गई पुस्तक के लिए एक शब्द क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पांडुलिपि। तो दोस्तों हम एक बार ही एक प्रश्न को पढ़ेंगे, इससे जो कि जैसे कि जल्दी जल्दी पचास प्रश्न पर हम पहुंच जाएं ताकि वीडियो लंबी ना हो पाए। अगला प्रश्न है, पूछा हुआ था कि यद योध का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो इसका राइट आंसर मुझे नहीं मिल पाया दोस्तों। यदि आपको पता है यद योध किसका पर्यायवाची है तो आप आंसर अपना कमेंट में दे सकते हैं। अगला प्रश्न आया हुआ था, पूछा था कि महान्यायवादी का कार्यकाल कितना होता है? तो ये दोस्तों जो होता है महान्यायवादी वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करता है, यानी कि राष्ट्रपति से जब चाहे जब हटा सकता है। अगला प्रश्न है, पूछा था किसी भी धार्मिक स्थान पर बम रखने पर संचालक को कितने वर्ष की सजा होगी? तो दोस्तों इसका राइट भी आंसर मुझे नहीं मिल, मिल पाया है। यदि आपको पता है तो आप अपना आंसर कमेंट में दे सकते हैं। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। पूछा हुआ था दोस्तों कि घरेलू हिंसा आईपीसी के किस धारा के अंतर्गत आता है? तो इसका भी राइट आंसर नहीं मिला है मुझे। आप लोगों को पता है तो आप आंसर कमेंट में दे सकते हैं। अगला प्रश्न पूछा हुआ था एनएसजी का प्रयोग कहाँ किया जाता है? तो दोस्तों जो एनएसजी होती है वो आतंकवादी गतिविधि रोकने के लिए होती है या फिर जेड प्लस सुरक्षा भी देती है। क्या करती है एनएसजी कमांडो? तो आतंकवादी गतिविधि रोकने के लिए होती है और जेड प्लस सुरक्षा जैसे मोदी वोदी की सुरक्षा के लिए एनएसजी कमांडो का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न आया हुआ था अपभ्रंश में कुल कितने लिंग होते हैं? तो दोस्तों अपभ्रंश में कुल तीन लिंग होते हैं। कितने लिंग होते हैं अपभ्रंश में? तीन लिंग। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। दिया हुआ था कि सोडियम परिवार के सदस्यों को क्या कहते हैं? तो दोस्तों सोडियम परिवार के जो सदस्यों को हम कहते हैं क्षारीय धातु कहते हैं। अगला प्रश्न है, पूछा हुआ कब हुई थी? तो दोस्तों जो आईबी की स्थापना हुई थी अठारह सौ सत्तासी में हुई थी। लेकिन दोस्तों ऑप्शन में ऐसे नहीं दिया हुआ था, ऑप्शन में दिया हुआ था उन्नीस सौ पैंसठ युद्ध के बाद, उन्नीस सौ इकहत्तर युद्ध के बाद, ऐसे ऐसे जो है ऑप्शन में दिया हुआ था। हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आया हुआ था दोस्तों कि सबसे बड़ा एकल पुलिस बल किस राज्य का है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यूपी, यानी कि उत्तर प्रदेश का जो है वो एकल पुलिस बल जो है वो सबसे बड़ा है। अगला प्रश्न आया हुआ था, दिया हुआ था दोस्तों कि 12 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो दोस्तों 12 जनवरी को जो मनाया जाता है वो राष्ट्रीय युवा दिवस, किसके जन्म दिवस पर? तो स्वामी विवेकानंद के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, दिया हुआ था दोस्तों कि जीएसटी किस संविधान संशोधन के तहत लाया गया था? तो, तो दोस्तों जो जीएसटी लाया गया था वो एक सौ बाईसवां संविधान संशोधन के तहत लाया गया था। जीएसटी कब लाया गया था? एक सौ बाईसवां संविधान संशोधन के तहत। अगला प्रश्न है, पूछा हुआ था कि उत्तर प्रदेश में राजस्व संहिता की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश में राजस्व संहिता की जो स्थापना हुई थी वो 2006 में हुई थी। अगला
अगला प्रश्न है, पूछा हुआ था कि धातु का परावैद्युतांक कितना होता है? तो दोस्तों जो धातु का परावैद्युतांक होता है वो अनंत होता है। कितना होता है धातु का परावैद्युतांक? अनंत। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। दिया होता है दोस्तों कि हाइग्रोमीटर से क्या मापा जाता है? तो दोस्तों जो हाइग्रोमीटर से मापा जा, मापा जाता है वो क्या मापा जाता है? हमारा आपेक्षिक आर्द्रता। आपेक्षिक आर्द्रता को किससे मापते हैं? तो हाइग्रोमीटर से मापते हैं। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। पूछा हुआ था दोस्तों कि भारत का पहला उपग्रह कौन सा था? तो दोस्तों जो भारत का पहला उपग्रह था वो आर्यभट्ट था। इसे कब प्रक्षेपित किया गया था? तो 19 अप्रैल 1975 को इसे प्रक्षेपित किया गया था। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। पूछा हुआ था कि एस ओ ई आर का फुल फॉर्म क्या है? तो दोस्तों इसका भी राइट आंसर मुझे नहीं पता है। यदि आपको पता है तो आप अपना आंसर कमेंट में दे सकते हैं। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। पूछा हुआ था दोस्तों कि उत्तर प्रदेश में राजस्व संहिता की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों ये रिपीट होने लगा क्वेश्चन, लगता है एक ही पीडीएफ दो बार लग चुका है। तो हम चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, नीचे की ओर देखते हैं।
हाँ यहाँ से आ गया दोस्तों, यहाँ से देख सकते हैं फिर से नए क्वेश्चन पूछा हुआ था दोस्तों कि कार्य करने की दर को क्या कहते हैं? तो दोस्तों जो कार्य करने का दर होता है वो शक्ति होता है। क्या होता है कार्य करने का दर? शक्ति। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। पूछा हुआ था दोस्तों, दिया हुआ था सबसे पहले इसमें कि एफ बराबर नब्बे दिया हुआ था और ए बराबर तीन दिया हुआ था। तो पूछा था कि यम बराबर इसमें क्या होगा, तो इसमें लगा देंगे फार्मूला दोस्तों, एफ बराबर एम ए होता है, जो बल का फार्मूला होता है एफ बराबर एम ए। तो देख सकते हैं यम का मान पूछा हुआ था है, तो यानी कि तीन से भाग दे देंगे, नब्बे बटे तीन कर देंगे, तो इसे भाग दे देंगे तो इसका आंसर आ जाएगा तीस, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीस। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। पूछा हुआ था कि निग्रहिता का प्रतीक क्या है, तो इसका भी आंसर मुझे नहीं पता है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। दिया हुआ था दोस्तों कि यदि दो आवेशों के बीच जो 240 न्यूटन है, यदि दूरी दोगुना कर दिया जाए तो बल कितना हो जाएगा। तो दोस्तों जैसा कि हम जानते हैं एफ प्रोपोर्शनल कितना होता है, Q one into Q two upon के आर स्क्वायर होता है। जब हम यदि दूरी दोगुना यानी कि आर को दोगुना कर देंगे तो ये हो जाएगा कितना, एक बटे चार गुना हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक बटे चार। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। पूछा हुआ था कि चुंबकीय फ्लक्स का मात्रा क्या होता है, तो दोस्तों जो चुंबकीय फ्लक्स का मात्रा होता है वो वेबर होता है। अगला प्रश्न है, पूछा था कैपिटल जी का मान कितना होता है, तो दोस्तों जो कैपिटल जी का मान होता है नौ दशमलव आठ हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे एक नहीं रहेगा, नौ दशमलव आठ एक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है इसका मान। कितना होता है कैपिटल जी का मान, नौ दशमलव आठ एक मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर होता है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। पूछा हुआ था एक सौर वर्ष में कितना दिन होता है, तो दोस्तों जो एक सौर वर्ष में होता है तीन सौ पैंसठ दशमलव दो चार छः दिन होता है। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, आंसर दो सौ पैंसठ दशमलव दो चार छः दिन हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पूछा हुआ था कि चालक के अंदर इलेक्ट्रोस्टैटिक का मान कितना होता है, तो दोस्तों इसका भी राइट आंसर मुझे नहीं पता है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। पूछा हुआ था दोस्तों कि घुमावदार पथ पर गति को क्या कहते हैं, तो घुमावदार पथ पर जो गति होती है वो हमारी कौन सी गति होती है, वृत्तीय गति होती है। अगला प्रश्न है, पूछा हुआ था दोस्तों न्यूटन का तीसरा नियम से संबंधित प्रश्न था, पूछा था उसमें कि न्यूटन का तीसरा नियम को और क्या कहते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्रिया प्रतिक्रिया का नियम भी कहते हैं इसे। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। दिया हुआ था कि एक जूल में कितना अर्घ होता है, तो दोस्तों जो एक जूल में होता है वो दस के घाते सात अर्घ होता है। कितना होता है एक जूल में, दस के घाते सात अर्घ। अगला प्रश्न है, धारा नियंत्रक के रूप में किसका इस्तेमाल किया जाता है, तो दोस्तों जो धारा नियंत्रक के रूप में प्रयोग किया जाता है वो प्रतिरोध का इस्तेमाल किया जाता है। अगला प्रश्न है, वोल्टेज रेगुलेटर के रूप में किसका इस्तेमाल किया जाता है, तो दोस्तों जो वोल्टेज रेगुलेटर के रूप में इस्तेमाल किया जाता है वो ट्रांसफार्मर ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि इसी से वोल्टेज को कम और बेसी किया जाता है। अगला प्रश्न है, दिया हुआ था कि धारा घनत्व की दिशा होती है, धारा घनत्व की दिशा कैसी होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पृष्ठीय क्षेत्रफल के लंबवत होती है। कैसी होती है धारा घनत्व की दिशा, पृष्ठीय क्षेत्रफल के लंबवत होती है। ये हमारा लास्ट प्रश्न था दोस्तों। अगर वीडियो आपको पसंद आई थी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा ताकि जो है और लोगों को पता चल सके कि किस प्रकार के हमारे प्रश्न आए हुए थे radio operator में। धन्यवाद।